Microsoft עxives इसमें हम क़िसी भी Table सी Query कैसी create काते है सबसे पहरा इस Table को open काते है Create में जाते है,दो method से Query Create answer at query Bizards & query Designs अब अगर हम इस Table से Name & Hindi का volume अलग कर करेख एक new tables сделать कानी है,धा हम还有 Query Bizards Name और Hindi को select क्रेख है ह HIMIGH दो इचीजी लिए हैं इसमें next और finish एक नही टेबल के लिट रहे हैं जिसमें name और Hindi के marks लिख हो रहे हैं बिलकुँ simple अगर हम query design से भी काम करते हैं यहां पर इस टेबल को select करेंगे, add करेंगे, close करेंगे, यहां पर हम name अब हम subject other subjects ले रहे हैं इसे हमें English और ssd के marks चाहिए हैं तो हम दो को ही select किया है इस table को save करेंगे, query 1 के नाम चाहिए है, और query 1 पर double click करेंगे, तो name English और ssd के marks show कर रहा है अब हम इस पर form कैसे create करते हैं, हमार data इस तरीके से show कर रहा है, अब हम create में जाके, अगर हम form पर click करते हैं तो individual एक एक बच्ची का show करेंगा, यहां पर और अगर हम किसी का search भी करना है, तो हम क्या करेंगे, आप इसे रमन का search का नाम, यहां पर रमन लिख देगे, यह रमन का highlight करतेगा, अब इसमें reports का क्या यूज़ है, reports का यूज़ हम किसी भी table का preview देखने के लिए करते हैं, यह हमारी forms है, इस forms में, home में जाके, अगर हम view, form view, यह हमारा form view है, और यह हमारा design view है, design view में, हम correction कर सकते हैं, और यह हमारा layout view है, अब हम reports कैसी create काते हैं, सब्सके पहले हम table को open करते हैं, creates, reports पर क्लिक करेंगे, reports बिल्कु सेम टेबल आजेगी, अगर हम इस tables का print निकालेंगे, तो हमाई table इस तरह के से show होगी, यहनि print का preview शो करते है, reports कमान, अब इसकी वी view है, हमारा report view, print preview, अगर print पर निकालेंगे तो इस तरह के से show करेंगा, layout view, और हमारा design view, report का, report view, इस तरह के से, Microsoft Access Me, team, query, report, form, ethno function किस तरह किसे करते हैं, क्या use होता है, यह आज हमने क्या है, क्यूल करूंगे